Hello my dear students, Magnet Brains के हिंदी चैनल में आप सबका स्वागत है। मैं हूं आपकी इंग्लिश टीचर प्राची वर्मा और इस वीडियो में हम हमारी यूनिट फाइव के NCERT Solutions के बारे में डिस्कस करेंगे, जिस Chapter का नाम है princess september. इसका हम रीडिंग कर चुके हैं, हम Chapter को समझ चुके हैं, जो मीनिंग डिफ़िकल्ट थे, जो शब्द कठिन थे उनके अर्थ समझ चुके हैं और समरी भी दे चुके हैं। अब बारी है NCERT Solutions देखने की, तो आते हैं हम पहले क्वेश्चन पे। शुरू करेंगे हम कॉम्प्रिहेंशन चेक से, जो कि पेज नंबर 38 पर दिया हुआ है। तो पहला क्वेश्चन पूछ रहा है, how many daughters did the royal couple have. Royal couple मतलब सबसे पहले तो कपल का मतलब होता है जोड़ा, ठीक है, एक मेल और एक फीमेल के जोड़े को हम कपल कहते हैं, ठीक है। तो रॉयल कपल मतलब राजा और रानी, वो जो शासन जो करते थे, रॉयल जो कपल थे, उनके कितने बच्चे थे, उनकी कितनी बेटियां थी, उनकी नाइन बेटियां थी। जनवरी से लेकर सितंबर महीने तक उनके नाम थे, तो नौ बेटियां थी उनकी। तो हम ऐसे लिखेंगे the royal couple had nine daughters. बहुत ही आसान सा सवाल है और आपको बिल्कुल उसी प्रकार से आंसर का सेंटेंस बनाना है। The royal couple had, ये चेंज क्यों हो जाएगा फॉर्म, क्योंकि अभी वो पूछ रहा है कितनी थी, कित, है ना, कितनी है। क्वेश्चन जिस जब पूछा गया आंसर बाद में दिया है, तो वो हैड में चली जाएंगी, क्योंकि अब हमने कहानी पढ़ ली है, तो कहानी के बाद क्या हो जाएगा, हैड हो जाएगा, हैड नाइन डॉटर्स। तो बहुत ही आसान तरीका है सवाल का जवाब बनाने का, और क्वेश्चन में से ही हमने शब्द लेकर बस एक आंसर लिख दिया जो कि है नाइन, और बाकी सब कुछ क्वेश्चन में से ही ले लिया। उसी प्रकार हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू को, सेम पेज नंबर पर चल रहे हैं। क्वेश्चन है why were they named after the months of the year. उनको साल के महीनों के अनुसार क्यों उनका नामकरण किया गया था? तो जवाब ऐसा है कि रानी जो थी, जो रानी माँ थी इन लोगों की, नौ बेटियों की, उनको नौ नाम याद नहीं हो पाते थे। पहला तो ये था कि उनको नाम याद नहीं हो पाते थे, और दूसरी चीज़ किसका नाम क्या है ये याद नहीं हो पाता था। इसीलिए उन्होंने कैसे नाम रख दिए, जनवरी से लेकर सितंबर तक, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, ऐसे नौ नाम रख दिए जो कि याद रखना आसान है बहुत ज़्यादा। जो सबसे बड़ी होगी वो जनवरी, जो सबसे छोटी होगी वो सितंबर। वैसे तो हम कारण ये नहीं देंगे कि बहुत सारे कारण दे देंगे, एक साधारण सा कारण देंगे कि उनको नाम याद करने में दिक्कत होती थी इसलिए। They were named after the months of the year because, ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि हाँ, जब भी रीज़न है ना, रीज़न वाला जब क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे तो आप because का इस्तेमाल करते हो, ठीक है। और because का इस्तेमाल ऐसे करते हो कि because से पहले की लाइन क्वेश्चन में आती है और because के बाद की लाइन आंसर में आती है। तो आप इस प्रकार के सेंटेंसेस बनाने के लिए, ऐसे वाक्य जब आप आंसर के लिए बनाते हो तो आप ये because से पहले वाला हिस्सा जो है क्वेश्चन में से ही उठा के डाल देते हो। They were named, they were named after the months of the year Because the queen could not recall their names easily. आया समझ में? ये हमारा आंसर है कि रानी को उनके नाम याद नहीं रह पाते थे। आप रिमेंबर भी लिख सकते हैं, the queen was not able to remember the names easily. बाकी आप ये भी लिख सकते हैं, the queen could not recall their names easily. Answer सही होना चाहिए और वाक्य क्या बन, की बनावट सही होना चाहिए। तो मैंने आपको ये बता दिया है कि बिकॉज जब भी आपसे किसी चीज़ का कारण पूछा जाए तो आप अपने आंसर में बिकॉज का इस्तेमाल करोगे और उसी के साथ साथ बिकॉज से पहले आप क्वेश्चन से ले लोगे, है ना, और बिकॉज के बाद आप अपना आंसर लिख दोगे। अब आते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन पूछता है, the king had a peculiar habit, what was it? राजा की एक अजीब आदत थी, वो क्या आदत थी? Why is it called peculiar? और इसको अजीब क्यों कहा गया है, उसका कारण पूछा जा रहा है। तो सबसे पहले तो वो अजीब आदत थी तोहफे देना ना कि लेना। और वो अजीब इसलिए थी क्योंकि जन्मदिन आपका है भाई, आप हमको गिफ्ट क्यों दोगे, हम आपको गिफ्ट देंगे, है कि नहीं। The peculiar habit of the king was to give gifts on his birthday rather than receive them. आपने पहले what was it का आंसर दिया कि गिफ्ट लेने की बजाय वो व्यक्ति गिफ्ट देता था, ये उनकी peculiar habit थी। Usually people get gifts on their birthdays. और वो अजीब क्यों थी? क्योंकि साधारण तौर पर लोगों को गिफ्ट मिलते हैं अपने जन्मदिन पर, कोई देता नहीं है, इसलिए वो आदत जो थी वो पेक्यूलियर थी या उसे हम अजीब कह सकते हैं। अगला क्वेश्चन है जिसके हिस्से हैं, फोर्थ क्वेश्चन। पहला हिस्सा कहता है what was Princess September's reaction to the loss of her parrot. अपने तोते की जान जाने पर, जब उनके तोते की मृत्यु हो गई थी तो उस पर princess september ने किस प्रकार से रिएक्ट किया था। Princess September took the loss of her parrot to heart. मतलब उन्होंने वो चीज़ दिल पर ले ली थी, जो पूरा दुख था कि उनका पालतू पक्षी जो है, जो तोता है, उनका प्यारा तोता, वो मर गया है, इस चीज़ को उन्होंने अपने दिल पर ले ली थी। शी वेप्ट कंटिन्यूसली, और वो पूरे समय रोती ही रही थी जब तक कि वो चिड़िया नहीं आई थी। She was put to sleep without supper supper और बिना खाना खाए वो उनको सुला दिया गया था। मतलब कितनी बुरी स्थिति हो गई थी बेचारी की कि जब उनके तोते की मृत्यु हुई थी तो उनने वो चीज़ अपने दिल पे ले ली, उन्हें बहुत दुख हुआ, वो पूरे समय रोती रही और उसके साथ साथ उन्हें बिना खाना खिलाए सुला दिया गया था। तो ये तीन चीज़ें आप लिख सकते हैं। ये यहाँ पे लिखने की ज़रूरत नहीं है कि चिड़िया के आने तक वो रो ही रही थी, बस इतना लिखना है कि वो पूरे समय रोती रही थी। अगला हिस्सा कहता है कि उनकी माँ का इस चीज़ को लेकर क्या रिएक्शन था। What was her mother's reaction to it. उनकी मदर यानी कि रानी, तो रानी ने क्या कहा, her mother said that Princess September's weeping was simply nonsense. जब maid of honour Princess September को लेकर की, की कहानी की दुखद घटना को रानी के पास सुनाने लेके गई कि princess september रोए जा रही हैं, रोए जा रही हैं, कुछ भी नहीं सुन रही हैं, आप चलिए ना, आप बताइए। मेड ऑफ ऑनर ने मनाया होगा रानी को। तो रानी ने कहा अरे ये तो बेवजह रो रही है, ये तो फालतू रो रही है, ये भी कोई बात होती है रोने की। She asked the maids to put the child to sleep without supper. जब मेड्स ऑफ ऑनर ने कहा कि वो खाना नहीं खा रही हैं, तो एक माँ होने के नाते यहाँ पर उनको स्वयं जाके उन्हें खाना खिलाना था। लेकिन रानी साहिबा ने क्या किया, रानी ने कहा वो नहीं खा रही हैं खाना तो मत खाने दो, आप तो उनको सुला दो और आप जाओ। तो आप क्या लिखोगे, सबसे पहले तो her mother said the princess said that Princess September's weeping was simply nonsense. पहले कि वो चीज़ बेवजह थी। दूसरा कि she asked the maids to put the child to sleep without supper, सोने के लिए भेज दिया जाए बिना खाना खाए। तो इस तरीके से उनकी माँ का ये रिएक्शन रहा था। तीसरा हिस्सा कहता है what do the reactions indicate about the nature and temperament of each. सबके इस चीज़ को लेकर जो सबने बर्ताव किया इस घटना को लेकर, उससे क्या पता चलता है कि किसका नेचर और किसका टेम्परामेंट कैसा था। नेचर का मतलब होता है हम किसी चीज़ को किस प्रकार देखते हैं, समझते हैं, हमारे सोचने का तरीका। टेम्परामेंट ज़्यादातर गुस्से से हम तुलना करते हैं उसकी। अगर किसी का टेम्पर टेम्परामेंट बहुत ज़्यादा ही हाई होता है, है ना, तो मतलब कि वो बहुत जल्दी गुस्सा हो जाएगा, बहुत जल्दी उसको एकदम ऐसे चिढ़ छूट जाएगी। और अगर किसी का लो होता है तो मतलब कि हाँ ठीक है, कुछ गड़बड़ भी करती कोई बात नहीं, छोड़ दो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, वैसा होता है लो टेम्परामेंट। तो यहाँ पर उन्होंने क्या बोला कि प्रिंसेस जो थी वो बहुत ज़्यादा सिंपल थी, है ना। princess september बहुत ज़्यादा किसी से उम्मीद नहीं करती थी, बहुत ही काइंड हार्टेड, बहुत ही अच्छे दिल वाली। Princess September was very simple hearted and sensitive. बहुत ही नाजुक भी था उनका दिल। क्यों? क्योंकि ज़रा से बस एक देखा जाए तो उनकी माँ ने, ये बात तो सही है कि उन्हें दुख हो रहा था, लेकिन उन्हें खाना खा लेना चाहिए था, है ना। वो छोटी बच्ची थी तो उनको मनाना चाहिए था, लेकिन एक छोटी बच्ची होने के नाते उनका अपने पालतू तोते से इतना ज़्यादा लगाव होना ये बताता है कि वो कितनी ज़्यादा दयालु और कितनी ज़्यादा नाजुक दिल वाली थी कि उनको बहुत बुरा लग रहा था इस चीज़ से। She was stricken with grief when her parrot died. Grief यानी कि बहुत ज़्यादा अत्यंत दुख उनको हो गया था, एकदम उस दुख से घिर गई थी जब उनका पैरेट मरा था तो। But the queen mother was not moved at all. लेकिन इस पूरी घटना में उनकी माँ को, रानी को कुछ एहसास नहीं हुआ, उनको तो ज़रा भी बुरा नहीं लगा। She had nothing to console the child. और अपने बच्चे को शांत कराने के लिए, चुप कराने के लिए, अच्छा महसूस कराने के लिए उनने कुछ भी नहीं किया। कंसोल करने का मतलब होता है बात करके उनको उनका उनका क्या बोलते हैं, मूड ठीक करना उस समय। जैसे किसी व्यक्ति के घर में किसी की मृत्यु हो जाती है या किसी का कुछ लॉस हो जाता है, कोई बच्चा एग्जाम में फेल हो जाता है या उसे चोट लग जाती है, तो हम क्या करते हैं, बात करके उसे प्यार से बहलाते फुसलाते हैं, है ना, उन्हें बेहतर महसूस कराने की कोशिश करते हैं, उसे हम कहते हैं कंसोल करवाना। तो यहाँ पर हमने देखा कि प्रिंसेस जितनी दयालु थी, उनकी माँ उतनी ही कठोर दिल वाली थी। उन्होंने बच्चे को सुलाने के लिए बोल दिया कि नहीं खा रही है खाना तो मत खाने दो और आप तो छोड़ो, वो तो खुद ठीक हो जाएंगे। और वो खुद भी नहीं गई वहाँ पर अपने बच्चे के लिए थोड़ी देर बैठने के लिए कि मैं ही उनसे बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ हमको ये पता चलता है कि दोनों ही बहुत अलग अलग थी। फिफ्थ क्वेश्चन पूछता है, What pulled the princess out of her gloom? Gloom का मतलब होता है दुख। उस दुख के इस बड़े से सागर से हमारी princess september बाहर कैसे निकली, किसने उनका हाथ थामा? The coming of a little song bird into her room comforted Princess September. Princess September का मूड किसने ठीक किया? वो छोटी सी गाना गाने वाली चिड़िया ने। जैसे ही उसने अपना सुंदर सुरीला सुर लगाया वहाँ पे, और princess september का रोना यूं बंद हो गया। She was so enchanted that she forgot about her loss. और उसका इतना सुंदर सुरीला गाना सुनकर वो इतनी मंत्रमुग्ध हो गई, princess september इतनी खुश हो गई कि उन्होंने अपने इस लॉस के बारे में भूल गई और रोना बंद कर दिया। तो उनको अपने इस दुख के सागर से बाहर निकालने वाला कोई और नहीं था, वो छोटी सी चिड़िया थी। अगला क्वेश्चन है, How did the maids of honour come to know that the princess and the bird had become intimate friends? ये मेड ऑफ ऑनर को कैसे पता चला था जब वो सुबह नाश्ता लेकर आई थी, तो उन्हें कैसे पता चला था कि वो दोनों बहुत अच्छे दोस्त बन गए हैं, नई नई आई चिड़िया और मेड और ये princess September. The maid of honour brought in princess's breakfast. वो पहले उनका नाश्ता लेकर आई अगले दिन सुबह। The song bird, song bird मतलब गाना गाने वाली चिड़िया, ate rice out of the princess hand and then sang sweetly. उनके हाथों से चावल के दाने चुगने के बाद उस चिड़िया ने गाना गाया। The maids were surprised to find September so much happy. वो मेड्स जो थी वो आश्चर्यचकित हो गई कि ये जो बच्ची कल रात तक इतना बिलख बिलख के रो रही थी वो अब इतनी खुश कैसे है। They were convinced that the two had become good friends. तो वो ये देखकर खुश हो गई और ये चीज़ उनको पक्का पता चल गई कि ये दोनों बेस्ट फ्रेंड बन गए हैं, चिड़िया और princess september. क्यों? क्योंकि उस चिड़िया की वजह से सितंबर खुश थी और वो चिड़िया सितंबर के साथ बहुत ज़्यादा ही सुरक्षित महसूस कर रही थी, जिस वजह से ये पक्का हो गया, इस चीज़ की पुष्टि हो गई उन दासियों को कि ये लोग बहुत अच्छी दोस्त बन चुकी हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में है, The new bird was full of new songs, but the old parrots always repeated themselves. What did they say?
तो उन्होंने क्या यहाँ पे पूछा है कि जो चिड़िया थी नई वाली, वो हर बार एक नया गाना गाती थी। उसने आठों बहनों के लिए नया गाना गाया, उसने मम्मी पापा के लिए, राजा रानी के लिए नया गाना गाया, है ना, और वो princess september को भी हर बार नया गाना सुनाती थी। लेकिन वो बेचारे तोते एक ही एक चीज़ बोलते जाते थे। तो क्या बोलते थे वो एक ही एक चीज़? The old parrots only repeated what they had been taught. वो सिर्फ वही बोलते थे जो उनको सिखाया गया था। They could only say God save the king and pretty Polly. हे भगवान राजा को बचाओ और प्रिटी पॉली, ये दो चीज़ें ही वो पूरे समय बोलते जाते थे, जिससे राजा जो थे हमारे वो बहुत चिढ़ चुके थे। तो ये आंसर है, इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा कि वो सिर्फ जो सिखाया जाता था वो ही रिपीट करते थे, यानी कि गॉड सेव द किंग और प्रिटी पॉली बोलते थे। अगला क्वेश्चन होता है, What is the king's opinion about his counselors? Why did he form that opinion? Opinion का सबसे पहले क्या मतलब होता है? किसी चीज़ को लेके हमारा नज़रिया, हम किसी चीज़ को लेके क्या सोचते हैं, है ना। जैसे हमने कोई बात रखी कि मैं सोच रहा हूँ कि मैं ना ये गाड़ी खरीद लूँ, आप बताओ मम्मी आप क्या कहते हो, दादी आप क्या कहते हो, हम ऐसे पूछेंगे। तो हम उनका यहाँ पे एक नज़रिया जानना चाह रहे हैं कि आप क्या सोचते हो कि मैं गाड़ी ले लूँ, ये वाली नहीं लूँ, कौन सी वाली लूँ, है ना, या मैं एक घर खरीद लूँ, आप क्या कहना चाहते हो। आप उनका एक ओपिनियन जान रहे हो। ओपिनियन को आपने एक और नाम से सुना होगा, पॉइंट ऑफ व्यू। ओपिनियन और पॉइंट ऑफ व्यू काफ़ी आसपास रहते हैं, एकदम सेम तो नहीं है पर काफ़ी आसपास रहते हैं। देखने का नज़रिया होता है पॉइंट ऑफ व्यू, है ना। आप अलग तरीके से देखते हैं किसी चीज़ों को, मैं अलग तरीके से देखती हूँ। और ओपिनियन का मतलब होता है कोई धारणा कि हम इस चीज़ को कैसे सोचते हैं। तो ओपिनियन के बारे में किंग क्या कहते हैं, उनने अपने सलाहकारों के बारे में क्या धारणा बनाई हुई थी और उन्होंने ऐसी धारणा क्यों बनाई थी। तो क्यों बनाई थी भाई? The king had a low opinion about his counsellors. उन्होंने अपने सलाहकार के बारे में लो ओपिनियन बना के रखा हुआ था, मतलब कि छोटी सी धारणा थी। छोटी सी धारणा का मतलब ये नहीं है कि थोड़ी सी थी, ज़्यादा कुछ नहीं था उसमें, नहीं। छोटी धारणा का मतलब होता है कोई अच्छी बात नहीं थी उस सोच के बारे में, क्योंकि पैरेट्स की तरह, उन तोतों की तरह वो भी एक ही चीज़ को अलग अलग प्रकार से बोलते थे। जैसे राजकुमारियाँ नहीं कहती कि अरे पापा आप ऐसा क्यों बोल रहे हो, हमारे तोते तो एक ही चीज़ बोलते हैं लेकिन सात अलग अलग भाषाओं में बोलते हैं, तो ये कितनी बड़ी बात है। तो राजा यहाँ पे कहते हैं कि ये तो बिल्कुल मेरे सलाहकारों जैसे हैं कि एक बात बोली और उसको घुमा फिरा के दूसरे तरीके से बोल दिया, फिर घुमा फिरा के दूसरे तरीके से बोल दिया, मतलब वो एक ही चीज़ बोल रहे हैं, उनके पास कोई नई तरकीब या नई नई सलाह नहीं है, वो एक ही बात को चार पांच तरीकों से बोलते हैं और उनको लगता है कि मैं बुद्धू बन जाऊँगा, है ना। तो इसीलिए उनके बारे में एक सलाहकार होने के नाते उन्हें बहुत ही ज़्यादा क्रिएटिव, बहुत ही ज़्यादा सकारात्मक, रचनात्मक होना चाहिए, जो कि वो नहीं थे।
तो ये था इसका आंसर कि उनका एक लो ओपिनियन था और पैरट्स की तरह ही वो चीज़ें रिपीट करते जाते थे, दोहराते जाते थे। अगला क्वेश्चन है नाइन्थ क्वेश्चन, जिसके आगे और हिस्से हैं। फर्स्ट पार्ट है the eight princess made an offer to princess September, what was it. जो एट प्रिंसेस थी उन्होंने सितंबर को एक जो है यहाँ पर उपाय दिया और एक उन्होंने क्या दिया, ऑफर दिया। तो वो क्या ऑफर था? They offered their pocket money to Princess September to buy another parrot. वो क्योंकि जलती थी कि princess september के पास इतनी सुंदर गाना गाने वाली चिड़िया है, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने princess september को जाके बोला कि हमें बहुत दुख होता है, देखना कितनी चालाक है उसकी बहनें, कहती हैं कि हमें बहुत दुख होता है कि हमारे पास तोते हैं पर तुम्हारे पास कोई तोता नहीं है। एक काम करते हैं, हम सब अपनी पॉकेट मनी इकट्ठा करते हैं। पॉकेट मनी मतलब हर हफ्ते घर से पैसे मिलते हैं, तो वो पैसे इकट्ठा करते हैं और एक सुंदर सा हरे और पीले रंग का तोता तुम्हारे लिए लेकर आते हैं, क्योंकि ताकि वो तोता अगर ये ले लेती तो वो भी इनके तोते की तरह ही बोलते रहता, रिपीट करते रहता, चीज़ें दोहराते रहता और चिड़िया की तरह सुंदर गाना नहीं गाता। और अगर तोता कमरे में आ जाता तो चिड़िया कमरे में नहीं आ पाती इतना ज़्यादा, है ना। इसीलिए उन्होंने सोचा कि इस चिड़िया को हटाने के लिए कुछ करते हैं। सेकेंड पार्ट में वो कहते हैं why in your view did they do it, और आपको ऐसा क्यों लगता है कि उनने ऐसा क्यों किया? They did that because they felt jealous of the song bird's friendship with Princess September. जो ये गाना गाने वाली चिड़िया थी और ये जो princess september थी, इनके बीच में ये जो दोस्ती थी उससे ये लोग जलते थे, बुरा मानते थे, क्योंकि उनके तोतों के साथ उनकी ऐसी दोस्ती नहीं थी। तो वो ये सोचती थी कि इसकी इसके साथ इतनी अच्छी दोस्ती है, इतना गाना गाती है, सब इसकी चिड़िया का तारीफ करते हैं, इस चिड़िया को हटाओ। तो इसीलिए उन्होंने ये षड्यंत्र रचा था कि इसको कैसे करके मना लें कि ये चिड़िया को हटा दे और एक तोता ले आए हमारे जैसे। आखिरी क्वेश्चन है कॉम्प्रिहेंशन चेक पेज नंबर 38 का, जो कहता है what did the sisters advise the princess to do about her bird. और जब उसने तोते के लिए मना कर दिया तो फिर उन्होंने क्या चिड़िया के साथ क्या करने के लिए बोला? The sisters advise the princess to put the little bird into the cage lest it should fly away forever. Lest का मतलब होता है नहीं तो, है ना, या हम ऐसा कर सकते हैं इसको अदरवाइज भी लिख सकते हैं, ठीक है। क्या सलाह देती है कि उसको पिंजरे में बंद करके रख लो, नहीं तो वो कभी भी उड़ जाएगी। कभी ऐसा हुआ कि वो उड़ गई, कहीं और चली गई, उसको कोई और पसंद आ गया तो, या वो तुम्हें भूल गई तो, या उसको कुछ हो गया तो, तो इसलिए क्या करो, उसको तुम इतना प्यार करती हो ना, उसको पिंजरे में भर के रख लो। और ये उन्होंने इसलिए कहा था क्योंकि उनको पता था कि वो चिड़िया पिंजरे में बंद नहीं हो सकती, वो चिड़िया बाहर खुले आसमान में घूमने वाली चिड़िया है, वो पालतू पक्षी नहीं है। इसीलिए उन्होंने ये सलाह उसको दी ताकि किसी बहाने से ही सही वो चिड़िया गाना गाना बंद कर दे और सब चिड़िया की तारीफ करना भी बंद कर दें। तो ये रहा इसका आंसर, जिसमें वो कहती हैं कि उनने क्या सलाह दी, the sisters advised the princess to put the little bird in the cage, otherwise it should fly away forever. अब हम आते हैं कॉम्प्रिहेंशन चेक के पेज नंबर 43 पर, जिसका पहला क्वेश्चन है in the following sentence elaborate the parts given in colour. अब जो ये हाईलाइटेड है ना, उनको पढ़ के हमें एलैबोरेट करना है। एलैबोरेट करने का क्या मतलब हो जाता है, उसके बारे में डिटेल में बताना है, है ना। तो यहाँ पर क्या है, under the circumstances it was a very unfortunate remark for the bird to make. मतलब कि इस जो स्थिति थी उसके अनुसार, सर्कमस्टेंस का मतलब होता है इस स्थिति के अनुसार, है ना। उस स्थिति में क्या था, it was a very unfortunate remark, एक बहुत ही ज़्यादा बदकिस्मती वाला रिमार्क जो था for the bird to make, उसको एक बहुत ही गलत निर्णय लेना पड़ा या मजबूरी में उसको इस प्रकार का निर्णय लेना पड़ा। The circumstance was that the bird hadn't come back because of the party at his father-in-law's house. ये तो हमें पता है कि वो रात को लेट क्यों आई थी। ये सेंटेंस तब इस्तेमाल किया गया था, ये किसी के द्वारा बोला नहीं गया है। ये कब इस्तेमाल किया गया था, जब वो लेट आती है चिड़िया और बताती है कि मेरे ससुर जो हैं, मेरे फादर इन लॉ जो हैं, उन्होंने एक पार्टी रखी थी और सब चाहते थे मैं वहाँ रहूँ, इसलिए मैं वहाँ पर था। तो सर्कमस्टेंस ये था कि वो रात भर घर नहीं आ पाया princess september के पास, वो चिड़िया नहीं आ पाई क्योंकि वो उस पार्टी में थी। The princess was naturally worried, और वो साधारण तौर पर कोई भी उस चीज़ पर चिंता करेगा कि, और उन्हें ये डर नहीं लग रहा था कि वो कहीं पे चला गया है मुझे छोड़कर, उन्हें उसकी चिंता हो रही थी। The remark of the sisters added to the worry. यहाँ पर बात ये हो गई कि ना वो चिड़िया गलत थी और ना ही princess september की चिंता, लेकिन उनकी बहनों ने जो उनके दिमाग में बातें भरी हुई थी और ये जो घटना हुई है, अगर साधारण तौर पे ये घटना होती तो वो इतनी मायने नहीं रखती। वो चिड़िया आके प्रिंसेस को कहती कि मैं इसलिए लेट हो गई नहीं, और प्रिंसेस थोड़ा सा चिल्ला डांटती और बोलती कि मैं बहुत ज़्यादा चिंता कर रही थी और बात खत्म हो जाती। लेकिन रिमार्क ये था कि उनकी बहनों ने पहले ही उसके दिमाग में ये बातें भर दी थी और उसी के अगले दूसरे दिन तो ये लेट हो गई, जिसकी वजह से उनकी चिंता जो थी वो और ज़्यादा बढ़ गई, क्योंकि अब वो जो चीज़ नहीं सोचना चाहती थी वो सोचने लगी और वो बेचैन हो गई, वरी करने लगी। ठीक है, तो रिमार्क ये हो गया कि उनकी बहनों की कही हुई बात princess september के अनुसार सत्य साबित हो गई। तो ये है हमारा इलेबोरेट करना इन चीज़ों को। सरकमस्टेंस क्या थे, लेट होना, और अनफॉर्चुनेट रिमार्क क्या था, princess september की चिंता और बहनों की की हुई बताई हुई मनगढ़ंत चिंता जो यहाँ पर princess september के मन में भर दी गई थी।
अगला क्वेश्चन है जिसका पहला पार्ट कहता है what did princess September do to ensure the safety of her pet. उसके पेट की जो सुरक्षा थी वो एकदम वो करने के लिए, उसकी पुष्टि करने के लिए, पक्की करने के लिए princess september ने क्या किया? जैसे कि उसके तोते की मृत्यु हो गई थी, उसका कारण प्रिंसेस princess september को पता नहीं चल पाया था, लेकिन यहाँ पर princess september ने अपनी चिड़िया को सुरक्षित रखने के लिए क्या किया? Put the bird into a cage to ensure his safety. वो princess september ने ये सोचा कि अगर मैं पिंजरे में रखूंगी तो बाहर ईगल, वल्चर, ये जो बड़े-बड़े पक्षी होते हैं जो छोटे पक्षियों को खा जाते हैं, या कोई और जानवर उस पर अटैक कर दे, या कोई हंटर उसको मार दे, है ना, या फिर वो भूख से, प्यास से, धूप, पानी, इन सब चीज़ों से उसको कोई तकलीफ़ ना हो, ये सारी चीज़ें सोचकर, या कहीं दूर ना उड़ जाए आंधी तूफान में, इस प्रकार से सारी चीज़ों का एक ही उपाय निकाला princess september ने कि उसको एक पिंजरे में बंद करके रख दो, वहीं पे उसको खाना दो, वहीं पे उसको पानी दो, और इसी प्रकार वो सुरक्षित जीवन वहाँ पे जिएगी। पर princess september यहाँ पे भूल गई थी कि उस चिड़िया को भगवान ने पर दिए हैं, और पर क्यों दिए हैं? ताकि वो खुले आसमान में आज़ादी से उड़ सके। आपके पैर आपको दिए हैं भगवान ने, अगर आप अपने पैरों को बांध लेंगे आपस में और आप चल नहीं पाएंगे तो आपके पैर किस काम के? आपको बुरा लगेगा ना। बिल्कुल उसी प्रकार जब हम पक्षियों को पिंजरे में अपने घर पर पालते हैं तो हम हम ये चीज़ बिल्कुल, हम ये गलत नहीं कहते कि हम उनसे प्यार नहीं करते, हम बिल्कुल प्यार करते हैं, हम उनकी देख रेख करते हैं, लेकिन ये कैसी देख रेख है जब उनका पूरा उपयोग वो खुद कर ही नहीं पा रहे हैं। जैसे कि आपके हाथ हैं पर आप लिखना नहीं जानते, या फिर आपके पैर हैं पर आप चलना और दौड़ना नहीं कर पाते, तो वो किस काम के हैं? अगर पक्षियों को पंख और पर दिए हुए हैं भगवान ने तो वो उड़ने के लिए दिए गए हैं, पिंजरे में कैद करने के लिए नहीं। सेकेंड पार्ट कहता है how did the bird react to it. और जब उसको पिंजरे में बंद किया गया तो उस चिड़िया ने किस प्रकार से यहाँ पे बर्ताव किया? The bird disliked his imprisonment. Disliked, like का उल्टा, डिसलाइक ना पसंद था, इम्प्रिजनमेंट, प्रिजन का मतलब होता है जेल, है ना, प्रिजन का मतलब होता है ना जेल, और इम्प्रिजनमेंट मतलब प्रिजन के अंदर रख देना, मतलब ये कैद करने का जो काम किया था princess september ने, ये उस चिड़िया को बिल्कुल पसंद नहीं आया था। ही स्टॉप्ड सिंगिंग, उसने गाना गाना बंद कर दिया था। अब उससे दुनिया में कोई भी आके बोलता ना कि मुझे गाना गा के सुनाओ, तो वो गाना नहीं गाती। इस प्रकार से उस चिड़िया ने इस चीज़ के ऊपर अपना बर्ताव दिखाया। तीसरा क्वेश्चन पूछ रहा है why did the bird refuse to be taken out in her cage. और जब इसने कहा, जब चिड़िया कहती है कि मुझे बाहर घूमना है, दुनिया देखनी है, तो princess september कहती है कि मैं तुम्हें इस पिंजरे में रोज़ घुमाने लेके जाऊंगी। तो बर्ड क्या कहती है? The bird said that he won't be really happy and normal If he was taken out in her cage. कि अगर वो बिल्कुल, पहली चीज़ तो वो बिल्कुल खुश नहीं रहेगी और दूसरी चीज़ ये साधारण नहीं है, ये बात कोई मजाक नहीं है कि आप मुझे पिंजरे में रखकर कहीं घुमाने लेकर के जाओ। The rice field arid, the lake looked quite different and dull when seen through the cage bars. वही खुला आसमान, वही चावल के खेत और वही हरियाली जो है वो पिंजरे के अंदर से बहुत अलग, बहुत ही सूनी लगती है। तो वो क्या कहती है कि अगर मुझे आप बाहर घुमाने लेके जाओगे भी तो भी दुनिया जो है वैसी नहीं दिखेगी जैसे मैं अपनी आंखों से आसमान में उड़ते हुए देख पाऊंगी। वो जो राइस फील्ड है वो एरिड लगती है, लेक अलग दिखता है और डल दिखता है, बहुत ही सब कुछ मनहूस सा, बहुत ही मायूस सा दिखता है इस पिंजरे की जो सलाखें हैं उसके पीछे से। तो वो ये बताती है कि मेरे लिए आज़ादी कितनी ज़रूरी है। क्वेश्चन नंबर फोर जिसके आगे दो हिस्से हैं, उसमें एक पूछता है, पहला हिस्सा पूछता है what persuaded Princess September to give the bird his freedom again. और ना सब कुछ होने के बाद princess september को ऐसी क्या उनकी मानसिकता में बदलाव आता है या क्या उनके हृदय परिवर्तन होता है कि वो सोचती हैं कि मुझे इसे खुला छोड़ देना चाहिए। The princess freed the bird lest he should die in captivity. Captivity का मतलब होता है कैद में, है ना, पकड़ के रख लेना। तो उस कैद में रहने से अगर वो पक्षी मर जाता है तो इससे तो बेहतर ही है कि मैं उसे खुला छोड़ दूँ, वो मुझसे दूर रहे, वो जहाँ भी रहे, जैसे भी रहे, सुरक्षित रहे, जीवित रहे, खुश रहे, मेरे लिए गाना गा सके, है ना। तो वो क्या कहती है, जब उसको ये एहसास होता है कि मुझे अपने पास इस पक्षी को रखना है, लेकिन मेरे पास इस चिड़िया के रहने से ये कैद रहेगी और ये खुश भी नहीं रहेगी और हो सकता है कि ये मर जाए, तो उससे बेहतर है कि मैं उसे आज़ाद कर दूँ। तो इस ये हो जाएगा इसका जवाब। लेस्ट यहाँ पे फिर से इस्तेमाल किया गया है, या तो आप इस शब्द को याद करके ये समझ लें कि इसका मतलब क्या है, या फिर इसका ऑल्टरनेटिव वर्ड जो होता है, जो मैंने आपको बताया अदरवाइज, इसको याद रख लें, जिसका मतलब होता है कि प्रिंसेस ने चिड़िया को खोल दिया है ना, इसकी बजाय कि वो एक कैद में रह के मर जाए। तो अदरवाइज शब्द आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसी का सेकंड पार्ट आता है क्वेश्चन का, जिसमें वो बोलता है कि बर्ड ने कैसे रिएक्ट किया उस चीज़ को लेकर। पहले उसको जब कैद किया तो कैसे रिएक्ट किया, अब जब उसको खुला छोड़ दिया, आज़ाद कर दिया कैद से, तब उसने कैसे रिएक्ट किया। The princess kept the window open so that the bird might fly in and out making fresh air charming. ठीक है, उसने क्या किया, प्रिंसेस ने अपनी खिड़की पूरे टाइम खुली रखी, सुबह शाम दिन रात खिड़की खुली रहती थी ताकि वो चिड़िया अपनी मर्जी से कमरे के अंदर आना जाना कर सके।
और जो साफ हवा है, सूरज की रोशनी है, ये सारी चीज़ें, मंद मंद खुशबू जो होती है फूलों की, हरियाली की, वो आती रहे। Freedom help the bird to sing and enjoy himself. और उस आज़ादी की वजह से वो चिड़िया जो थी वो स्वयं गाना भी गाती थी और अपना जीवन बहुत ही ज़्यादा एंजॉय करती थी, मज़े से जी रही थी। तो चिड़िया ने बहुत अच्छे से इस चीज़ को माना। तो चिड़िया गुस्सा नहीं हुई कि मैं कभी तुमसे मिलने नहीं आऊँगी, तुमने फिर से फिर से मुझे कैद कर लिया तो, बल्कि आज़ाद होने के बाद भी उस चिड़िया को ये पूरा भरोसा था कि मैं फिर से princess september से अगर मिलने आऊँगी तो ये मुझे कैद नहीं करेंगी। और उन्हें खुशी खुशी इस बात को कहा कि मैं वापस ज़रूर आऊँगी। और क्वेश्चन फाइव कहता है Princess September kept her window open day and night. एक लाइन दी हुई है हमको Chapter में से जो कहता है कि princess september ने दिन रात अपने कमरे की खिड़की खुली रखी। उसमें से आने वाला पहला सवाल है how did it help the bird. इस पूरी प्रतिक्रिया ने चिड़िया की क्या मदद करी? The bird open his wings and flew away. वो चिड़िया कभी भी अपने पंख खोलकर उड़ के बाहर चली जाती, उड़ के अंदर आ जाती। तो इससे चिड़िया की ये मदद हो गई थी कि वो कभी भी अपने मन से आना जाना वो चिड़िया कर सकती थी। दूसरे क्वेश्चन पूछता है how did it help the princess herself, और ये वो राजकुमारी को कैसे बेहतर लगा? It help the princess herself by providing her fresh wind, natural light. क्या क्या चीज़ें? साफ हवा है ना, नेचुरल लाइट मतलब सूरज की रोशनी, फिर रात को चंद्रमा की रोशनी, साफ स्वच्छ वातावरण, खुशबू और साफ हवा, ये सारी चीज़ें जो थी उस खुली हुई खिड़की से आना जाना करती थी। It helped her make her beautiful, और उनका स्वास्थ्य और उनकी सुंदरता और ज़्यादा निखर गई इस खिड़की के खुले रखने से। तो सिर्फ उस चिड़िया का भला नहीं हुआ, जब आप किसी का भला करते हैं तो सिर्फ आपके मन को शांति ही नहीं मिलती है, आपको उस चीज़ का रिज़ल्ट ये मिलता है, उसका परिणाम ये होता है कि आपने अगर किसी को खुश किया है, आपने किसी की खुशी को अपनी खुशी के ऊपर रखा है, तो भगवान आपको भी उससे बड़ी खुशी प्रदान करेगा। अब आता है क्वेश्चन सिक्स। क्वेश्चन सिक्स में वो पूछते हैं the eight sisters kept their windows shut, how did it affect them. अब इसमें वो पूछते हैं कि princess september ने तो अपने कमरे की खिड़की खुली रखी थी तो वो और ज़्यादा सुंदर हो गई, वो बहुत स्वस्थ हो गई, लेकिन जो बाकी के आठ बहनें थीं जनवरी से लेकर अगस्त तक, उन लोगों ने तो अपनी खिड़की बंद रखी थी। अब उनको क्या हुआ? The eight sisters who kept their windows shut all night became extremely ugly and disagreeable. Disagreeable मतलब उनकी बातों से कोई सहमत नहीं होता था, उनका स्वास्थ्य भी खराब हो गया था और उनकी सुंदरता भी बहुत ज़्यादा ही कम हो गई थी, उनका चेहरा बहुत ही डल लगने लगा था।
They were married to the counsellors, और उनकी शादी किससे? राजा के उन्हीं सलाहकारों से करवा दी गई थी। उनके तोते भी बार बार चीज़ें दोहराते थे, अब उनके पति भी बार बार चीज़ें दोहराएंगे, तो उनके साथ यहाँ पर ऐसा हुआ था। मतलब कि अगर वो princess september का बुरा नहीं चाहती और उन्हीं की तरह अपने कमरे की खिड़कियां खुली रख के स्वच्छ वातावरण के साथ अपने तोतों के साथ खेलती बात करती, तो शायद उनके साथ ऐसा नहीं होता। तो क्योंकि उनने खिड़की बंद रखी थी तो वो उनका उनकी जो खूबसूरती थी वो निखर नहीं पाई, बल्कि और डल हो गई, और तो और वो डिसअग्रीबल हो गई। उनसे लोग ज़्यादा सहमत नहीं होते थे, ज़्यादा बात नहीं करते थे, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ही ऐसा नकचिड़ी सी चिड़ी हुई रहती थी, ठीक है। और उनकी शादी काउंसलर से करा दी गई, कोई बहुत बड़ा राजा उनसे शादी करने के लिए नहीं आया। अब है हमारी एक्सरसाइज के क्वेश्चंस। बहुत छोटी सी एक्सरसाइज है। हमने कॉम्प्रिहेंशन चेक में आपने ध्यान दिया होगा, इतने सारे सवालों के होने से समरी के बाद ये कॉम्प्रिहेंशन चेक अगर आप पढ़ लेंगे ना, तो आपका बस इन्हीं क्वेश्चन आंसर्स को पढ़ने से ही आपको एक बहुत बढ़िया रिवीजन हो जाएगा, क्योंकि इन सवालों में और उनके जवाबों में पूरा Chapter यहाँ पे उन्होंने बांध दिया है। अब एक्सरसाइज में क्या चीज़ें हैं हम वो भी देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, are the sisters unkind and cruel? Find evidence in the text to support your idea. अब हमारे एक्सरसाइज में हमको कैसे सवाल देते हैं, थोड़ा सा ना रिसर्च करने का रहता है। तो रिसर्च करने के लिए उन्होंने हमसे क्या बोला है, क्या आपको लगता है कि princess september की जो बहनें थी वो अनकाइंड थी, मतलब दयालु नहीं थी, और क्रूअल थी, बहुत ही ज़्यादा कठोर दिल थी, चालाक थी। अगर आपको ऐसा लगता है तो आपको टेक्स्ट में से ढूंढ के निकालना है, Chapter में से सबूत ढूंढ के लाना है। सबूत क्या है? Yes, the eight sisters of the princess were unkind and cruel. हाँ, वो अनकाइंड और क्रूअल थी क्योंकि वो जेलस भी थी, है ना। उनको बुरा लग गया था जब उनके पापा ने, मतलब राजा ने, किंग ने तारीफ करी थी कि पैरेट से ज़्यादा अच्छा तो ये चिड़िया गाती है, तो वो जेलस हो गई थी, पहली चीज़। They advised her to encage the bird, उन्होंने चिड़िया को कैद करने का जो है कैद करने की सलाह दी princess september को, दूसरी चीज़। तीसरी चीज़, this suggestion might have killed the bird. तो अनकाइंड तो वो थी ही, उसके साथ साथ क्रूअल थी, मतलब बहुत ही कठोर दिल थी, क्योंकि उन्होंने कहा था, उन्होंने princess september को बोलती है ना कि अगर वो खाना नहीं खा रही है, गाना नहीं गा रही है तो मर जाएगी, और अगर मर जाएगी तो उसके साथ ऐसे ही होना चाहिए। उसको समझ में तो आए कि वो अपनी ज़िद की वजह से इस स्थिति पर पहुंची है, मतलब कि वो बहुत ज़्यादा कठोर दिल भी थी। तो इस प्रकार आपको सबूत ढूंढ के लाने, एक ही छोटा छोटा सेंटेंस ये लिखना है कि उन्होंने ऐसी क्या चीज़ कही या ऐसी क्या चीज़ करी थी जिस वजह से आपको ऐसा लगता है कि जो बाकी की आठ बहनें थी princess september की वो बहुत बुरी थी। ठीक है, तो ये हो गया हमारा पहला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है जिसमें वो पूछ रहे हैं which to you is the most important idea in this story and why. इन तीनों में से कोई एक आइडिया ऐसा है जो इस कहानी का सबसे ज़रूरी हिस्सा है और फिर हमें बताना है क्यों। तो म्यूज़िक का इम्पोर्टेंस, हाँ गाना गाना सबको अच्छा लगता है, आज़ादी का की का मूल्य या फिर खूब, प्राकृतिक खूबसूरती है, तो तीनों चीज़ें, लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरी किसके बारे में बात की गई है? वैल्यू ऑफ फ्रीडम के बारे में बात की गई है। हमारा सही आंसर है वैल्यू ऑफ फ्रीडम। स्वतंत्रता की जो ज़रूरत है, कि आज़ादी का जो मूल्य है कि किसी के लिए आज़ाद रहना कितना ज़रूरी होता है, वो यहाँ से हम सीखते हैं। ये चीज़ हमने एक और जगह सीखी थी, जो हमने एक वो बेगर वाली पोम करी थी हमारी हनी ड्यू बुक में से, जो जिसमें वो इधर उधर बिकता है, लोगों से ख़रीदने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसको क्या चाहिए थी, उसको अपनी आज़ादी प्यारी थी। तो वो पोएम और यहाँ पर ये कहानी हमें एक ही सीख देती है कि हम चाहे दुनिया के सारे ऐशो आराम और पैसा अपने पास हो, लेकिन अगर हम आज़ाद नहीं हैं, हम स्वतंत्र नहीं हैं, तो हमारे उन सारे उपलब्धियों का कोई मोल नहीं है, उसका कोई कोई वैल्यू ही नहीं है उस चीज़ की। अब इसका कारण बताना है तो कारण ये है, the most important idea of this poem is value of freedom because every living being has the right to be free. हमारा जन्म सिद्ध अधिकार होता है स्वतंत्र रहना। ये अधिकार हमसे हमारे माता पिता, हमारे भाई बहन, हमारे गुरु, हमारे दोस्त, कोई भी हमसे नहीं छीन सकता। हमारी स्वतंत्रता हमारा जन्म सिद्ध अधिकार होता है और यही इसका रीज़न यहाँ पर होगा। और इसी के साथ हमने इस चैप्टर के सारे NCERT Solutions, एक्सरसाइज और कॉम्प्रिहेंशन चेक कंप्लीट कर लिया है। हमारा आखिरी पड़ाव भी पार होता है, हमने हमारी यूनिट फाइव को भी पूरा कर लिया है। अगले वीडियो में हम यूनिट सिक्स पर आएंगे, जिसमें दो लड़कों की कहानी है, उनकी लड़ाई के बारे में कहानी है, जो मेरे ख्याल से लड़कों को बहुत पसंद आने वाला है चैप्टर। तो उस वीडियो को देखने के लिए आपको जाना पड़ेगा इंडिया के नंबर वन प्लेटफॉर्म पर, जहाँ पे आपको हंड्रेड परसेंट फ्री ऑनलाइन शिक्षा मिलती है। यानी कि गूगल पे जाइए और टाइप करें magnet brains डॉट कॉम। जब स्क्रीन खुलेगी तो वेबसाइट पर हमारा पहले आप अपना कोर्स सेलेक्ट करें जो कि है cbse Hindi medium, फिर अपनी क्लास सेलेक्ट करें class 8th। हम सप्लीमेंट्री रीडर पर पहुंच चुके हैं जिसका नाम है It So Happened. उससे आप ढूंढिए, उसके टैब पर Click करें और उसके बाद में आपके पास पूरी लिस्ट आ जाएगी जिसमें सारी यूनिट दिए हुए हैं और उस यूनिट के अंदर दिखाया गया है कि कितने वीडियो में उस यूनिट को पूरा कवर किया हुआ है। जिस भी वीडियो को आप देखना चाहते हैं, जिस भी टॉपिक को आप समझना चाहते हैं, उसके वॉच now पर जाएं, Click करें और इस वीडियो को पूरा देखें। वीडियो पूरे ख़त्म होने पर जो भी डाउट आती है उसे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं और अगर कोई डाउट नहीं है और वीडियो आपको पसंद आया तो आप वो चीज़ भी कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अब भाई जब यहाँ पर आपको हंड्रेड परसेंट फ्री ऑनलाइन शिक्षा मिल रही है सिक्स से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक के बच्चों के लिए और सारे स्टेट बोर्ड्स के हिसाब से, तो फटाफट इस वीडियो को लाइक करें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको आगे के वीडियो की अपडेट्स मिलती रहें और तो और अपने इस वीडियो को अपने दोस्तों से और अपने क्लासमेट से शेयर करना ना भूलें।
मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.